MSI Raider GE78HX laptop आज आया हमारे पास और भाई ये अल्टीमेट gaming मशीन है। अभी थोड़े दिन पहले हमने gt Titan का review किया था ना, जो हमारा 6 लाख का लैपटॉप था, उसके अंदर भी i9 13 generation processor था, 4090 था और वो 6 लाख का था। तो मेरे को उसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में पता लगा था यार raider का review करो क्योंकि वो भी 4090 के साथ आता है, i9 के साथ आता है, पर वो फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का है। तो मेरे को लगा इसको मंगाना चाहिए, review करना चाहिए। देखो टाइटन से वैसे भी कोई कंपेरिजन नहीं है, टाइटन एक अलग सेगमेंट का लैपटॉप है, बिल्कुल अलग top of the line beast machinery है वो। लेकिन ये वाला जो लैपटॉप है, क्या ये आपकी डेस्कटॉप Replacement बन सकता है? देखो मैं पहले क्लियर कर दूं, डेस्कटॉप Replacement वाला पार्ट बहुत लोग बोलते हैं भाई तीन लाख साठ हजार में तो पता नहीं कैसा ही पीसी बन जाएगा और ये वो फलाना ढिमक्का। लैपटॉप और पीसी को कंपेयर मत किया करो, इतने से फॉर्म फैक्टर में आपको पीसी लेवल की performance अगर मिलती है तो उसके अंदर आर एन डी और खर्चा आता है, इस वजह से ये महंगे होते हैं। तो वो डिबेट बिल्कुल बेकार है, पीसी को आप उठा के नहीं घूम सकते, लैपटॉप को आप उठा के घूम सकते एकदम, तब भी हाई लेवल के काम करवाए। <laughs> तो डब्बा खोलता है, सब जानते हैं इसके बारे में। यहाँ पे सुंदर सा डब्बा मिल जाता है, ड्रैगन ड्रैगन बन रखा है, Raider series premium laptop premium डब्बा। ये काले घूंघट में हमारा लैपटॉप मिल गया, थोड़ी बहुत पुस्तक वुस्तक मिल जाएगी आपको, क्विक स्टार्ट गाइड वगैरह। और भाई यहाँ मिलते हैं 330 वॉट की ईंट इसके अंदर से और एक पावर कॉर्ड। और भाई यहाँ पे लैपटॉप हमारे को मिल जाता है पूरा का पूरा मेटल बिल्ड में, टॉप लिड और कीबोर्ड वाली जो लिड है वो तो मेटल में है, लेकिन जो इसका बेस फ्रेम है वो हमारे को प्लास्टिक का मिलता है। लेकिन जो इसका भाई प्लास्टिक भी है ना वो अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी का है। और यहाँ पे पीछे हमारे को msi लिखा हुआ मिल जाता है जो काफी कूल लग रहा है। और ये हमारे इनटेक के वेंट्स बन रखे हैं और बिल्ड क्वालिटी के मामले में बहुत सॉलिड है। कीबोर्ड फ्लेक्स हो, टॉप लिड फ्लेक्स हो, बिल्कुल ना के बराबर है। और मैक्सिमम इसका हिंज कुछ इतना खुल जाता है और यहाँ पे हमारे को भाई कोई भी वॉबल नहीं मिलता, बहुत ही मिनिमल सा है, जो कि gaming लैपटॉप के मामले में भाई स्टेबल माना जाता है। और यहाँ पे भाई बीस्ट मशीनरी है तो इसका वेट भी थोड़ा बीस्ट साइड है, यानी कि 3.1 केजीज का लैपटॉप आपको मिलेगा। क्योंकि यहाँ पे performance भी एकदम थोड़ी भारी भारी है तो वजन भी यहाँ पे एकदम भारी भारी है। यहाँ पे लेफ्ट और राइट साइड में हमारे को एग्जॉस्ट वेंट मिल जाते हैं, इवन पीछे की तरफ भी एग्जॉस्ट वेंट है। और कीबोर्ड के टॉप में लेफ्ट और राइट साइड में देख सकते हो यहाँ पे msi लिखा हुआ है। और ये हमारे स्पीकर्स हैं, और जो इसके स्पीकर्स हैं ना भाई वो मैं आपको ऑडियो वाले सेक्शन में बताऊंगा। और भाई अंधेरे में अगर लैपटॉप पड़ा और आप gaming कर रहे हो ना, लुक्स इतनी प्यारी देता ना। इसकी सामने की जो RGB की स्ट्रिप है, इसके अंदर छोटे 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 ब्लॉक्स है, अगर आप गौर से देखोगे, जो बहुत ही बढ़िया बहुत ही डिटेल्ड दिखाई देते हैं। सामने एक पॉलीकार्बोनेट की फिनिश है जो ग्लास लुक में दे रखी है हमारे को। और ये सारी की सारी RGB कस्टमाइजेबल है। इसके अंदर स्टील सीरीज का सॉफ्टवेयर हमारे को मिलता है, उसके अंदर जाके हमारे को दो ऑप्शन मिलते हैं, एक msi मैट्रिक्स ऑप्शन मिलता है जिसके अंदर से हम इसकी सामने वाली बार और इसका लोगो कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स हैं और इवन कस्टमाइज्ड इफेक्ट्स भी हम लगा सकते हैं। किसी एक पर्टिकुलर पोर्शन पे कोई और कलर आपको लगाना हो तो वो यहाँ पे हम कर सकते हैं। दूसरा हमारे को msi पर की RGB keyboard मिलता है, भाई पूरा कीबोर्ड कस्टमाइजेबल है। यहाँ पे हमारे को डिफरेंट डिफरेंट साइड में इफेक्ट्स मिल जाते हैं, जो इसके अंदर पहले से प्रीसेट टेम्पलेट्स हमारे को मिल जाएंगे। उसके बाद हम इसके अंदर कोई भी कीज वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं एंड उनके अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स हम लगा सकते हैं, जो कि भाई साहब RGB customization full gaming वाली बातचीत। और भाई हमारे अल्टीमेट gaming मशीनरी है, तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Specifications से। I nine thirty nine eighty H X processor इसके अंदर मिलता है, जो हमारा 24 कोर 32 थ्रेड्स का प्रोसेसर है, जिसके अंदर हमारे को 8 पी कोर और 16 ई कोर्स मिलते हैं। और यहाँ पे RTX 4090 graphics card हमारे को मिल जाता है, जो हमारा 16 जीबी वी रैम के साथ आता है और 175 what max TGPS के टर्बो बूस्ट मिला के वो गेम टू गेम वेरी करती है, डिफरेंट टास्क पे वेरी करती है, जो अभी आपको गेम टेस्ट में पता लग ही जाएगा। और भाई आता है सिक्सटी फोर जीबी की D D R five memory के साथ fifty two hundred megahertz clock speed वाली, तो टॉप ऑफ द लाइन, मतलब कोई भी गेम आंख बंद करके चलाओ चल जाएगा, खेलना आंख खोल के पड़ेगा। और उसके अंदर मिलती है दो टीबी की जेन फोर एस एस डी, जिसके रीड एंड राइट स्पीड आप अपने सामने देख सकते हो, एकदम ताबड़तोड़ स्पीड, गेम फटाफट लोड होंगे एकदम सारे। और साथ ही मैं अपग्रेड ऑप्शन की बात बताता हूँ, दो रैम के स्लॉट है, दोनों ही ऑक्यूपाइड है, सिक्सटी फोर जीबी है डुअल चैनल में, और मैक्स सिक्सटी फोर जीबी तक ये जाता है, और उससे ऊपर भाई नीड नहीं है बिल्कुल, सिक्सटी फोर जीबी भाई बहुत है। और यहाँ पे दो ही एसएसडी के स्लॉट मिलते हैं जो कि जेन फाइव कंपैटिबल है, जेन फोर लगी हुई है, अगर जेन फाइव लगाने का मन बने तो वो अपग्रेडेशन भी आप कर सकते हो, पर स्लॉट दो टीबी तो चली जाएगा। और भाई इस लैपटॉप में ना MSI over boost ultra का सपोर्ट है, इसके अंदर जो दो पी कोर है ना हमारे, वो मैक्सिमम 5.6 गीगाहर्ट्ज तक जा सकते हैं अकॉर्डिंग टू your performance, और जो सारे के सारे आठ पी कोर्स है वो अप टू 5.2 गीगाहर्ट्ज तक जा सकते हैं। और ये HX सीरीज का यही फायदा है, ये एच वाली से ज्यादा बेटर परफॉर्म करती है, दो पी कोर भी एक्स्ट्रा मिलता है हमारे को, एंड ओवरऑल बूस्ट क्लॉक भी अच्छी है, और टेक्निकल Specifications में डिफरेंस होता है, इसलिए ये महंगे लैपटॉप में डाला जाता है। और इस लैपटॉप मिल जाता है हमारे को फुल साइज का Keyboard, और यहाँ पे Keyboard फुल साइज का होने के बावजूद भी साइड में स्पेस एक्स्ट्रा दे रखी है, जो हमारे Speaker की है, जो आपको पहले बता रहा था। एंड यहाँ पे बेसिक चिकलेट Keyboard है, Keyboard की टाइपिंग फील बढ़िया है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, और पर की RGB वाला Keyboard है। एंड यहाँ पे भाई अच्छा खासा बड़ा Trackpad है, इसके अंदर फुली क्लिकेबल वाला है और स्मूथ है Trackpad चलाने में, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, और जेस्चर वगैरह को ऑब्वियसली सपोर्ट करता ही है। और Connectivity के मामले में WiFi six E and Bluetooth version five point three के साथ ही आता है, full on connected, fast speed और ई स्पोर्ट्स में पूरे मजे। और इसके अंदर हमारे को टोटल तीन वेरिएंट्स मिलते हैं, एक ही फोर्टी नाइनटी वाला है जो फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का है, एक इसके अंदर फोर्टी एट्टी वाला मिलता है जो थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड का, और उसके बाद एक आई सेवन फोर्टी एट्टी वाला भी है जो थ्री लाख थर्टी थाउजेंड के आसपास है। तो performance मैं इसकी दिखा दूंगा आपको टॉप ऑफ द लाइन. उसके बाद बाइंग चॉइस आप अपनी अलग अलग वेरिएंट की बना सकते हो। ओवरऑल लैपटॉप की तो एकदम फुल नॉलेज आपको मिल जाएगी। और भाई यहाँ पे Ports के मामले में MSI ने कोई जगह नहीं छोड़ी, लेफ्ट राइट पीछे सब जगह Ports ही पोर्ट। सबसे पहले लेफ्ट साइड में हमारे को एक टाइप सी पोर्ट मिलता है जो हमारा थंडरबोल्ट फोर पोर्ट है, एंड थंडरबोल्ट फोर पोर्ट है तो ज्यादा बैंडविड्थ आपको मिलेगी, Display आउटपुट को भी ये सपोर्ट करता है। और यहाँ पे हमारे को फुल साइज का एक्सप्रेस कार्ड रीडर मिल जाता है जो फुल साइज वाला एसडी कार्ड सपोर्ट करेगा। एक हमारे को हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाता है। उसके बाद राइट साइड में type C three point two gen two port, ये वाला type C port display output plus hundred watt power delivery दोनों को सपोर्ट करता है। और यहाँ पे दो टाइप ए पोर्ट मिल जाते हैं यूएसबी थ्री पॉइंट टू वाले, जिसमें से एक जेन वन वाला है और दूसरा जेन टू वाला। और बाकी बातचीत पीछे है जिसके अंदर हमारे को मिल जाएगा एक एचडीएमआई टू पॉइंट वन का पोर्ट, एक आरजे फोर्टी फाइव लैन पोर्ट और एक टाइप सी पोर्ट जो हमारा यूएसबी थ्री पॉइंट टू जेन टू वाला है। और ये भी हंड्रेड वॉट पावर डिलीवरी को सपोर्ट करता है, प्लस Display आउटपुट को भी सपोर्ट करता है। और भाई जब आप इतने पैसे खर्चोगे तो लैपटॉप में Display से आपको बहुत उम्मीद होती है। इसके अंदर हमारे को सेवनटीन इंच की क्वाड एचडी प्लस Display मिलती है जिसका रेजोल्यूशन two five six zero by sixteen hundred है, यानी कि सिक्सटीन रेशियो टेन वाला पैनल है। और ये आता है भाई टू फोर्टी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। तो आप यहाँ पे ई स्पोर्ट्स वगैरह अगर खेलते हो और पावरफुल जीपीयू तो भाई तो बढ़िया फ्रेम रेट निकालेगा और एकदम लैपटॉप की Display पे ई स्पोर्ट्स के कंपेटिटिव लेवल। और ये जो Display आईपीएस लेवल Display, और आईपीएस और आईपीएस लेवल का मैं पहले बता चुका हूँ, एलजी का ट्रेडमार्क वगैरह काफी वीडियोस में बता रखा है, नहीं पता तो गूगल कर लेना। एंड ये आता है 100% DCI-P3 colour gamut के साथ, और भाई कलर्स वगैरह बहुत सही दिखाई देता है। आप कंटेंट वगैरह देखते हो ओटीटी पे, यूट्यूब वगैरह पे, या अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हो, आप कलर एक्यूरेसी वाले टास्क करते हो, वीडियो एडिटिंग करते हो, फोटो एडिटिंग करते हो, और आपके लिए कलर्स बहुत मैटर करते हैं, तो इसकी Display आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगी। और इस लैपटॉप के अंदर हमारे को पीक 400 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, ब्राइटनेस अच्छी खासी है। वैसे इस प्राइस पॉइंट पे मेरी उम्मीद थी 500 निट्स होती तो ज्यादा बेटर होती। और यहाँ पे Display की बात चल रही है, ये लैपटॉप मक्स स्विच के साथ आता है और इसका मक्स स्विच हम चेंज कर सकते हैं MSI सेंटर सॉफ्टवेयर में जाके। यहाँ पे जो यूजर सिनारियो है उसके नीचे आपको मिल जाएगा जीपीयू का स्विच, जो कि discrete graphics mode, MS hybrid graphics mode और इंटीग्रेटेड मोड, तीनों यहाँ पे दे रखे हैं। और ग्राफिक्स मोड चेंज करने के बाद लैपटॉप रीस्टार्ट करना पड़ता है। और Display आउटपुट की बात चली रही है, जो राइट साइड वाला टाइप सी पोर्ट है उससे 4090 से आउटपुट मिलता है, पीछे की तरफ जो टाइप सी पोर्ट है और एचडीएमआई पोर्ट है दोनों से 4090 से आउटपुट मिलता है। और जो लेफ्ट साइड में थंडरबोल्ट 4 पोर्ट है उससे हमारे को आईजीपीयू से आउटपुट मिलेगा, यानी कि हमारे को मक्स स्विच को हाइब्रिड मोड पे करना पड़ेगा, तभी उससे Display आउटपुट ले सकते हो। और ये इसका Webcam टेस्ट है एंड साथ ही में माइक भी लैपटॉप का यूज हो रहा है। बताना आपको कैसे लगेगी क्वालिटी। 1080p वाला Webcam है और ठीक ठाक लाइट कंट्रोल ये कर रहा है। लैपटॉप के हिसाब से अगर मैं कहूंगा क्वालिटी तो डिसेंट है gaming लैपटॉप के हिसाब से। आपको कैसे लगी आप कमेंट सेक्शन में बताओ। एंड यहाँ पे Webcam के साथ हमारे को फिजिकल शटर बटन भी मिल जाता है, जिसको हम ऑन द गो ऑफ कर सकते हैं, हैकिंग से बचने के लिए। भाई साहब पर्सनल नहीं दिखानी शक्ल किसी को अपनी। इसके अंदर मिलता है दो तो Speaker जो हमारे डाउन फायरिंग है, दो दो वॉट के, and sound system by Dynaudio, तो यानी कि साउंड क्वालिटी तगड़ी मिलेगी। और चार मिलते हैं दो दो वॉट के सबवूफर जो कीबोर्ड के लेफ्ट और राइट में जो आपको बता रहा था, और उसमें ट्वीटर्स भी इंक्लूडेड है, तो साउंड भी आपको ऊपर से मिलती है और एकदम 360 एक्सपीरियंस मिलता है। अच्छी खासी साउंड क्वालिटी है, लाउड भी है, क्लियर भी है, बेस भी मिलता है। ओवरऑल साउंड के मामले में 10 ऑन 10। और जो MSI के फ्लैगशिप लैपटॉप्स होते हैं उसके अंदर Battery भी फ्लैगशिप मिलती है, 99.9 वाट आवर की Battery है। पॉइंट वन क्यों कम है, मैंने आपको बता रखा है कि एयरपोर्ट पे अलाउड नहीं होती, मतलब फ्लाइट्स वगैरह में आप ऐसे लैपटॉप नहीं ले जा सकते, मतलब 100 वाट आवर Battery से ऊपर। और Battery बैकअप के मामले में gaming लैपटॉप के हिसाब से बढ़िया है। हमने इसको बेसिक यूसेज करके देखा था, यूट्यूब वगैरह चला, 4 से 5 घंटे का बैकअप दे गया था, जिसमें स्क्रीन ब्राइटनेस 50% थी और कीबोर्ड लाइट वगैरह ऑफ थी। बहुत सारी चीजें वेरी करती है, 4 आवर्स से लेके 6 आवर्स तक का बैकअप ये दे देगा। इतनी भारी मशीनरी और एकदम काम वगैरह करने के लिए ऑन द गो। और एक चीज बता दो, Battery पे फुल पोटेंशियल नहीं निकालते लैपटॉप्स, आपको चार्जिंग ब्रेक लगानी पड़ेगी अगर आप कोई हैवी टास्क कर रहे हो लाइक gaming या वीडियो एडिटिंग वगैरह। अब कर लेते हैं performance वाली बातचीत। i9 13 generation with 4090। सबसे पहले सीपीयू की ताकत, सिनेबेंच R23 के स्कोर्स आप देख सकते हो, 32,000 multi core, 2120 single core. और ये गीकबेंच 6 के स्कोर्स है, 17,500 multi core, 2837 single core है। और ये हमारे क्रॉस मार्क के स्कोर्स हैं जो लैपटॉप कंपैरिजन में काफी काम आ जाते हैं। एंड यहाँ पे भाई ब्लेंडर बेंचमार्क भी करके देखा था, 4090 का 8000 स्कोर निकाल के दे गया। तो यानी ये graphics designing, 3D modelling, rendering वाले काम करने हो, आर्किटेक्चर वाले, इस लैपटॉप पे आराम से हो जाएंगे। और यहाँ पे पीसी मार्क 10 का स्कोर आप देख सकते हो 9000 अप्रॉक्स। और यहाँ पे 3D mark times five 20800 का टोटल स्कोर है। और जीपीयू सीपीयू का स्कोर आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। अब ये जो लैपटॉप है ये वही लोग ज्यादा इंटरेस्ट से देख रहे होंगे जो मेरी वाली ऑडियंस है, एकदम भारी भरकम नंबर आपको पता लग गए होंगे, जो बेंचमार्क से पता लग गए। इस लैपटॉप में कोई भी काम आप आराम से कर सकते हो। 4K वीडियो एडिटिंग करनी हो, फोटोशॉप चलाना हो, 3D मॉडलिंग आर्किटेक्चर में आपको बता चुका हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं है। सिंगल पीसी लाइव स्ट्रीमिंग करनी हो, सिक्सटी फोर जीबी रैम के साथ ही आता है और साथ में 4090 और स्पेक्स तो कितनी बार बता दी। तो यहाँ पे performance के मामले में कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड आप खर्च रहे हो, अगर आप डेस्कटॉप बिल्ड नहीं कर रहे, ये ले रहे हो, ट्रैवलिंग ज्यादा है, तो आपके लिए डेस्कटॉप Replacement हो सकता है आज की डेट में। अब देखो इतने पैसे खर्च लिए आपने, प्रोडक्टिविटी सारी कर ली, गेम खेलने का मन करेगा तो गेम टेस्ट हमने किया इसके अंदर, उस पर नजर मारते हैं, फिर कंक्लूजन की बात करते हैं। कंक्लूजन होता नहीं है वैसे इनका कुछ, एक दो लाइन बोल देंगे, बाय बाय कर लेंगे। तो भाई सबसे पहले हमारी लिस्ट में वैलोरेंट और सारे गेम टेस्ट करेंगे हम 1600p पे, जो उसका अपना रेजोल्यूशन है इसके Display का। हाई सेटिंग्स यहाँ पे और बाकी सेटिंग्स आप अपने सामने देख ही सकते हो। और भाई ऑब्वियसली 1600p पे 500 प्लस एफपीएस तो बनते हैं वैलोरेंट में, क्योंकि सीपीयू इंटेंसिव गेम है। I nine thirteen nine eighty H X processor है ये, एच और एच के से ज्यादा पावरफुल होता है। और भाई यहाँ पे रैम भी अच्छी खासी है, ऊपर से performance मिल रही है तगड़ी। हमारा रूम टेम्परेचर 22 डिग्रीज के आसपास है, उसके हिसाब से 85 डिग्रीज के आसपास सीपीयू टेम्परेचर है, जो कि ठीक है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद सीओडी वॉरजोन 2.0 एक्सट्रीम प्रीसेट पे यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं और अपस्केलिंग हम नहीं यूज करेंगे, भाई साहब रॉ performance दिखाएंगे आपको। एंड भाई 1600p पे हमारे को 130 140 एफपीएस के आसपास मिल रहा है, तो सोचो डीएलएसएस लगाओगे तो क्या ही हाल चाल होगा। और यहाँ पे सीपीयू टेम्परेचर भी कम है। एंड एक चीज मैं क्लियर कर दूं, ये जो जीपीयू लगा है ना इसके अंदर 4090 और जो प्रोसेसर है ये स्पेसिफिकेशन 4K gaming capable वाली है। तो अगर आप फ्यूचर में एक्सटर्नली 4K monitor लगा के gaming करना चाहोगे तो आप इस लैपटॉप पे आराम से कर सकते हो। अगर 4K gaming performance देखना ना तो gt Titan का review देख लेना, उसके अंदर 4K Display थी, स्पेसिफिकेशन ये सेम थी। और यहाँ पे ओवरऑल gaming performance की बात करते हैं तो वो तो हमारे को भाई जबरदस्त मिल ही रही है। उसके बाद भाई साहब जीटीए 5 को कैसे भूल सकते हैं, यहाँ पे हम टेस्ट कर रहे हैं वेरी हाई प्रीसेट पे। वेरी हाई इसलिए रखते हैं क्योंकि सारे लैपटॉप में सेम होता है, तो कंपैरिजन में कोई दिक्कत नहीं होगी। एंड भाई यहाँ पे हमारे को मैक्सिमम एफपीएस मिल रहा है 180 प्लस। जीटीए 5 हमारा 180 एफपीएस लॉक्ड गेम है, तो यहाँ पे 1600p के अंदर हमारे को 180 मिल रहा है, तो इससे ऊपर जा ही नहीं सकते। और ये मैक्स डॉट performance है, तो भाई इससे पता चलता है इस पर अगर आप 4K monitor लगा के 4K gaming करोगे तो वो भी ये करवा देगा आराम से। भाई 16 जीबी का ग्राफिक कार्ड है यार। उसके बाद फार क्राई 6 यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं 1600p पे, और क्वालिटी प्रीसेट रखा हमने अल्ट्रा पे, और यहाँ पे कोई भी अपस्केलिंग मेथड नहीं है, यानी कि एफएसआर को हमने रखा है ऑफ। एंड भाई अल्टीमेट performance 140 प्लस एफपीएस हमारे को यहाँ पे मिल रहा है। और यहाँ पे सीपीयू की वॉटेज 100 वॉट तक जा रही है इस गेम में, तब जाके हमारा 90 डिग्रीज के आसपास टेम्परेचर एक बार ही दिखाई दिया। एंड जो साइड में रूम टेम्परेचर है ना वो 22 डिग्रीज ही है, जो पहले गेम में मैंने आपको दिखाया था। ये ना बिल्कुल राइट साइड वेंट के पास रख दिया था, तो उससे थोड़ी देर बाद ना गर्म हो गया 24 डिग्रीज दिखा रहा था। Basically room temperature 22 to 23 degrees ही है, उसके हिसाब से आप लैपटॉप के thermals को जज करना। Then we tested RDR 2 and favour quality पे टेस्ट करें, सब कुछ अल्ट्रा पे है और डीएलएसएस को हमने रखा है ऑफ क्योंकि रॉ performance निकालनी है। और भैया आराम से 90 टू 100 एफपीएस निकल के आ रहे हैं। सीपीयू की वॉटेज RDR 2 में हमेशा कम रहती है, लेकिन जीपीयू की वॉटेज आप देख सकते हो 140 टू 150 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है। और RTX 4000 सीरीज के जितने भी जीपीयूज है ना, ये अपने फुल पोटेंशियल पे अभी कोई भी नहीं चल रहा। 4050 में भी हमने ये देखा था, इवन 4090 तक में भी यही सीन है, और तब भी ये performance बढ़िया निकाल के देते हैं। तो फ्यूचर में और अपडेट्स वगैरह आएंगे तो इनका और बेटर पोटेंशियल हमारे को देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे हम टेस्ट करें स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस, दोनों तरफ हमने वेरी हाई प्रीसेट रखा है, रे ट्रेसिंग ऑफ रखी है, लेकिन एक तरफ डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन क्वालिटी पे और एक तरफ ऑफ है। एंड भाई डिफरेंस क्लियर है, यहाँ पे डीएलएसएस ऑफ पे 100 प्लस एफपीएस दे रहा है, जो कि भाई बहुत होते हैं, इससे ऊपर की नीड भी नहीं है।
लेकिन अगर फ्रेम जनरेशन लगा देते हो तो एआई जनरेटेड फ्रेम्स मिलेंगे अप टू 200 एफपीएस तक जा रही थी गेम कभी कभी। तो यहाँ पे ओवरऑल performance आप देख सकते हो और सीपीयू के टेम्परेचर्स थोड़े से राइज होते हुए, क्योंकि गेम की टेस्टिंग होते होते दो तीन घंटे हो चुके थे। उसके बाद सेम वही वेरी हाई प्रीसेट हमने रखा था, एक तरफ डीएलएसएस ऑफ, एक तरफ फ्रेम जनरेशन क्वालिटी और आरटीएक्स को हाई सेटिंग्स पे हमने रखा है। और भाई यहाँ पे performance लैपटॉप की देख सकते हो 80 टू 85 एफपीएस निकाल के दे रहा है रे ट्रेसिंग हाई पे, जिसमें वेरी हाई प्रीसेट है। और यहाँ पे राइट साइड में फ्रेम जनरेशन लगाते हैं वो एफपीएस हमारे अभी भी 170, 180, 190 के आसपास जा रहे हैं। तो आराम से कभी भी 4K gaming करने का मन बने, टीवी पे लगा gaming करनी है, कंसोल वाली फीलिंग लेनी है, तो वो आप इस लैपटॉप से ले सकते हो। उसके बाद साइबरपंक अल्ट्रा सेटिंग्स पे हम टेस्ट कर रहे हैं। लेफ्ट साइड में डीएलएसएस ऑफ है, रे ट्रेसिंग ऑफ है और राइट साइड में डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन क्वालिटी पे, लेकिन रे ट्रेसिंग यहाँ पे भी ऑफ है। एंड भाई डिफरेंस क्लियर है, लगभग 40 टू 50 एफपीएस का डिफरेंस हमारे को मिल रहा है। और वैसे भी भाई स्टोरी वाले गेम है, 60 एफपीएस पे चल जाए वो ही बहुत बड़ी बात है। यहाँ तो भाई 100 100 पार हो रहा है। 1600 पी पे हम कर रहे हैं, वो भी आप ध्यान रखना। लेकिन वही बात है, इतने फ्रेम रेट का भाई साहब करेंगे क्या। उसके बाद वही अल्ट्रा प्रीसेट पे टेस्ट कर रहे हैं, दोनों तरफ हमने रे ट्रेसिंग को अल्ट्रा पे रखा है और एक तरफ डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन क्वालिटी पे है। एंड यहाँ पे डिफरेंस देख रहे हो फ्रेम रेट का 60 टू 70 एफपीएस का डिफरेंस है। और आराम से भाई साहब रे ट्रेसिंग अल्ट्रा पे भी 30 टू 40 एफपीएस निकाल के दे रहा है, जो कि प्लेबल होते हैं। बाकी 100 तो निकाल ही लोगे आप डीएलएसएस लगा के। और डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन हमारा डीएलएसएस 3 होता है, जो RTX 4000 सीरीज के कार्ड्स में मिलता है हमारे को। तो यही फायदा है RTX 40 सीरीज का लैपटॉप लेने का, आपको फ्यूचर प्रूफ मिलेगा। आने वाले गेम्स में भाई डीएलएसएस 3 का सपोर्ट मिलेगा। और यहाँ पे इस गेम में मैंने नोटिस करा 160 टू 170 वॉट तक पावर ड्रॉ करी जीपीयू ने, यानी कि भाई साइबरपंक निकालता असली जान। और फिर मैं सोचा जान निकालने की बात हो रही है, डीएलएसएस को मैंने रखा ऑफ, अल्ट्रा सेटिंग्स रखी मैंने यहाँ पे, और भाई रे ट्रेसिंग को साइको पे कर दिया। मैंने कहा आप देखते जरा कैसी performance देगा, और उसके बावजूद भी भाई 30 प्लस एफपीएस निकाल के दे गया ये, जिसमें इंडोर वाला सीन चल रहा है और आउटडोर वाले सीन में अप टू 40 एफपीएस। यहाँ पे है भाई 1600p के अंदर आप इस टाइप की gaming कर सकते हो 4090 से। और यहाँ पे जीपीयू वॉटेज भी भाई 170 वॉट तक पुश हो रही है और 10 जीबी वी रैम ये यूज कर रहा है। तो 16 जीबी वी रैम चाहिए भाई साहब अगर अल्ट्रा लेवल की gaming करनी है। बाकी तो फिर बजट भी अल्ट्रा लेवल वाला ही चाहिए फिर आपको। तो यार ये था इसका पूरा review MSI Raider GE78 four lakh sixty thousand का है, 4090 वाला, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड का है, 4080 वाला। बाकी दूसरे वेरिएंट्स में आपको रैम भी थर्टी टू जीबी मिलेगी, मैं लिंक्स दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो आप कंपेयर कर सकते हो। और इन लैपटॉप के लिए सच कोई वर्डिंग नहीं होती। देखो thermals आपने देख लिया, अच्छे खासे thermals है लैपटॉप के, पीक टेम्परेचर भी 9092 ही गया इसके अंदर। उसके अलावा performance अच्छी है एंड यहाँ पे फीचर पैक्ड तो है ही है। तो अगर आपकी जेब में बढ़िया रोकड़ा है और आप डेस्कटॉप Replacement ढूंढ रहे हो, आपको पीसी बिल्ड नहीं करना, आप ट्रैवल ज्यादा करते हो, तो भाई साहब पैसा ज्यादा खर्चना पड़ेगा, वरना सस्ते में इससे बेटर स्पेक्स आपको पीसी बिल्ड में मिल जाएंगी। लेकिन फिर वही बात है ना, एक ही टेबल पे पड़ा रहेगा, Display भी साथ में लगानी है, कीबोर्ड माउस लगा, सब कुछ, तो वो वाली चीज को हटा के एकदम स्लिम मशीनरी चाहिए। वैसे स्लिम नहीं है, मतलब पीसी के सामने तो स्लिम है ना, तो आप ये सब चीजें कंसिडर कर सकते हो। इसको बाय करने वाले कस्टमर ही बिल्कुल अलग होते हैं, तो कोई बहस नहीं करनी कमेंट सेक्शन में ना मेरे से। पसंद आई वीडियो तो लाइक मार देना और लैपटॉप कैसा लगा वो जरूर बता के जाना। और बाकी इस लैपटॉप का बड़ा भाई अगर आपको देखना है तो हमने टाइटन review कर रखा जो 6 लाख का लैपटॉप है, वो भी हमारे चैनल पे है, थर्टीन जनरेशन 4090, देख के जरूर जाना। एंड मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।